वाहिगुर्जी का खाल्चा वाहिगुर्जी की फते अप लड़ीवार विचार कर रहे हां सवये दे बारे शिरीगुरु ग्रंसाय महरास्देविच पट्रादे सवये दर्जहन एकसो ते वन हंड़ड़न ट्वंटी त्री पहले दस सवये शिरीगुरु नानक साहिब जीदे सबंदे विच जो के पाटकाल जी ने लिखे हैं अप उन्हादे विचार किती उस्तो बाद से लेख है सवये महले दूजे के पाव सवये बानी हैं दूसरे महले शिरीगुरु अंगस महरास्टी नू संबोधन करके उन्हादे सबंदे विच इस सवये उचारन किती ने एक ओँकार सत्गुर्प्रसाद ए मूल मंतर दा मंगला चरन दा छोटा रूप है एससी लेख दे अंदर दास सवये दरजहन शिरीगुरु अंगस साहब चिदे सबंदे विच पिछले आठ सवये दी विचार अप आप पिछले लेक्चर्स दे विच किती हैं आज आपा ना जो पाट काल जी ने लिखिया है उसनों अपां समझन दी कोशिश करांगे अते अगले हफ़ते तो महले तीसरे दे जेड़े ने वो सवये अपां अरंब करांगे नोमा जेड़ा सवया है उसनी अरंबता कर देहन सच तीरत सच इशनान अर पोजन पाओ सच सदा सच पाकंत सो है सच पायो गुर सबद सच नाम संगती वो है सच तीरत सच इशनान पहला अक्खर वर्त देहन सच फिर गुरु नानक साहब जीतों अगर अपा थोड़ी हेल्प लेए समझन दी कोशिश करिए इंदर राग रामकली गुरु नानक साहब जी सब्सक्राइब जीएड देहर थी इमोर्टल थिंग्स इंडिस वर्त तिन चीजां ऐसीया हन जो अमर हन जो कदी नहीं मर्दियां हमेश्या हन केडिया हन ओ तिन चीजां गुरु नानक साहब केंदे हन थिर नारायन थिर दा मतलब है सच थिर दा मतलब है जो हमेश्या रहेगा थिर तो पाव है कदी ना खतम होन बाला तो देर द द दी सित्थ तू गुरु नानक साहब जैस्ट थिर तैलिंगा थिर ना रायन ना रायन विच मिन्स गॉत लॉड लॉड पर मात्मः पर मात्मा केंदे ओ हमेशा रहेगा उस्तो बाद थिर गुरु जड़ा गुरु है केंदे ओ भी हमेशा रहेगा शबद गुरु है सदा अंग संगया पंगंग बेपूते जित्थे हर आरादी है तित्थे हर मित्सहाई तो शबद रूप दे विच इसनों तुसी खतम नहीं कर सकते इस गुरु नू थिर साचा बीचार केंदे ना पर मात्मा खतम होगा ना इस शबद गुरु खतम हो सकता है और ना ही उदी विचार खतम हो सकते है उस पर मात्मा थे कदी भी ने खतम हो सकते इसे चीज नो अग्गे लेके चल देने पाट जी इना सवईयां देवेच जो हमेशा है जो सदीव है जो कदी खतम नहीं होना केंदे सच तीरत सच इशनान उन गुरु नानक साहिब जी ने अग्गे पाई लेहना जीनु जोत जेडी है दित्ती है ग्यान दा सुमा बणाया है तो गुरु अंगत साहिब जी दे लई तीरत की है केंदे सच ही तीरत है सच ही तीर्थां दा इशनान है अर पोजन पाओ सच और पोजन प्यार दा उभी उनना ले सच ही है गोबिंद पाओ पगत का पुखा सदा सच पाकंत सो सच तीरत केंदे तीरत जेडायना उन नाम ही है उनना ले सच ही है परमात्मा ही है गुरू ही है इसनों सी अधन समझिये अधिक सम ट्रैक्टीकल एक्जैंपल गुरु्णानक साहब जीमे गुरुद्वारां साहब विच नहीं गए उस समिछ गुरुद्वारे शी भी ने तो गुरु-नानक शाहब तार में के स्थाना नहीं गए पर जिस रस्ते तों गुरु नानक साहिब गुजरे वो जगा तार में का स्थान बन गई जित्थे गुरु नानक साहिब जीने परकाश लेया अपने चरण पाई वो जगा ननकाना साहिब हो गई गुरु द्वारा पंजा साहिब जिस जगा तो ए राबनाल जुड़े प्यारे गुजर देहान वो जगा तीरत हो जानते हैं तो तीरत ऐसे नूँ केंदेहान तीरत अस्थान असल दे विच जेडे मनुख प्रमात्मानाल एक्तमे को जनदे नना उन आस्थाना नू तीरत कया जनता है जिमें पारत्दे विच गल चल दी है 68 तीरत अठाठ तीरत अस्थान हन सनातन तरम ते विचे उन मंदिर ते उत्थे बहुत ने तार्मे का स्थान ते बहुत ज़ादा ने फिर अठाथ क्यों केंदे ने ओ अठाथ उने जिथे कोई वकत दा अवतार कोई पगत रुक्या होए जिसते चरण पाए हो उन गुर्द्वारास साहिब विचि वे सी कहन दे यहां गुर्दवारा साहिब है एक जगा तहीं कि इत्हासक गुर्दवारा साहिए इथे गुरु दे चरण पे हैं इत्थे गुरु साहिए हैं तो जीदे अंध्रों परमात्मा प्रगटूंदा है इक पावे है जिड़ा नामनल जुड़ जन्दा है फिर ओ चाहे टीरत ते न हाथ रख दिन्दा है उजगा ही तीरत हो जांदी है जिस जगाते पैर रख दिता है उजगा तीरत हो गई है जिस जगाते अवतारे कुश इसनान भी कर दे हन वे grandhmmis toτα किदा उंदी है जेदे उंद्रो नाम परगट हो तो तिरथ बड़ा कि हरका दास पगत कभीर कोशन भी करें वड़ा कौन है? तिरथ है कि हरीदद दास है? तो वज़ेध पाफ यही है, हरीददद दास वड़ा है क्यों? हरीद दास जित्छे बैठे आओ जग़ा तिरथ होगा तो सच तिरथ सच शनाल तो गुरू साहब केंदेने तीरत दे नाल या तीरत दे शनान दे नाल नहीं तो तीरत दे जान तो इतले नाल जुड़़देने जिस दे नाल जुड़ण ते मुनुख जित्थों गुजड़दाए वूजगाई तीरत बन जाती तो तीरत ते जान तो इथे मना नहीं है, तार्मिक अस्तान समा बने ते जाना भी चाहिदा है, पर इथे गल एहाँ असल दे विच्च तीरत केड़ा है, असल इशनान केड़ा है, तीरत नावन जाओ, तीरत नाम है, सच तीरत, तो गुरु अंगस सहब जी दे लई, तीरत अस तीरत है सच इशनान रभ दा नाम ही तीर्ठादा इशनान है अर पोजन पाओ सच पाओ देना प्यार देना पूजन किते किसेनु रभ देले गुरु देले प्यार है ते उवी सच्छा है सदा सच पाखंत सो है पाखंत पाखंत तो पाव है पाखिया जाना बोलना जपना प्रफेसर साहब सिंग्जिने स्थियर्थ कि तेने जपना बोलना तो सदा सच पाखंत सु है कि इंदे सदा तु से सच देनाल जुड़ेया है उसे सच नुवार वार तुसी जप रहे हो दोहरा रहे हो you are remembering Lord again and again reciting His name again and again सु है इस करके तुसी सो रहे हो so now there are two meanings of this word सु है there are two different meanings but yet connected word अलग अलग है पर फिर विक दूसरे दिनाल जुड़े है सोहे केंदे इने सुशौबित करना मान देना वोटे आई सोहे केंदे इने सोहने इन्हों नाइस ब्यूटिफुल वे यूज़ वर्ड ब्यूटिफुल मिन्स सोहना सोना उन्दा है शोबना असल दे वेच जेड़ा शोबदा है वो सोना ही लगदा है ते जेड़ा सोना है वो शोबदा ही है तो सोने दी डेफिनिशन अलग-अलग हो सकतिया ने पर इथे केंदे ने वे तूहीं सोना है तूहीं सोना लगदा है तूहीं शोबदा है क्यों तेरे मुहों जदों जो निकलदा है सिर्फ सच ही निकलदा है तू सच न लेक में कहें, सच पायो गुर्षबद, सच नाम संगती वो है, परे सच मिलिया कि थो, गुरु अंगद साहिब जी, ऐसा वस्था थे पहुंचे कि में, वो पाई लेना, गुरु अंगद तक पहुंचे कि में ने, सच पायो गुर्षबद, वो सच मिलिया कि थो, ज से शबतने प्राप्ति कोले छुण दूसरे अर्थिस से करदे सच पायो गुर्व functions जोंगे ता अ नाम संगती वो है उन चेड़े वी गुरु अंगत सहब जिरी संगत देविच बैठ देहन उना नूं बू है पाव सुगंदी प्रेगनेंस कि दी अन्दी है उस सचे दी अन्दी है शाद के संग नहीं का चेकाल दर्सन पेटत होतने हाल पाव पियारे नाल बैठ दे हाँ तो प्यारा याद अन्दा है प्यारा याद प्यारा याद अन्दा है एक खुशबू तो अड़े अंद्रों निकली होते हाँ जेस सच संजम वर्त सच कब जन कल वखान दर्सन पर से गुरू के सच जनम परवान जेस सच संजम वर्त सच कैसी अवस्था है तौड़ी जेस सच संजम तुहादे लई सच ही संजम है संजम मिन्स सेटिस्फेक्शन संजम मिन्स वी आर स्टेंडिंग और संजम पाव किसे जगाते रुक गई है सैटिस्फेक्शन आ गई है नो मोर ग्रीट वी एर हैपी विदे तो कैंदे ने जिस सच संजम कैंदे तो हानू साच मिलिया है और तुसी कैंदे होन कुछ चाहिदा ही ने और ये सचाहिए है जदो परमात्म ही मिल गया फिर कुछ रही नहीं गया जदो पेड़ ही पूरा मिल गया फिर की मंगनी पेड़ दी छाया कि मंगने उस दे फल जदो पेड़ी अपने तो फिर सारा कुछ ऑपना होगया तो कैंदे उस तो बाद फिर मुनुक संजम देवेच गरहन जैसे सच संजम संजम की है कैंदे साच दा संजम है मैंनुक प्यारा मिल गया नाम मिल गया हुर कुछ नहीं चाहिए दा वर्त साच तो तारमिक काम वी सड़ा समने रखे हां तारमीक चीजां रखे आ पर उससरी नाम नागी जुड़िया है तीरथा थे जाना, तीरथ इशनना थे जाना, इस पोजंडे सबंदी, वर्त दे सबंदी, संजब दे सबंदी केंदे सब उस दे नाम दे नाल ही पूरे हुंदे हन उस दे नाम दा मिलना सब कुछ दा मिलना है कब जन कल वकान कब केंदेने कवी नो जिद्दा सी चौपई साह विच भी पड़ दे हां कवे ओ बाच चौपई कवी बोलेया चौपई दे रूप दे विच गुरु गोबिस संग्ग जी आपने आपने कवी केंदे हां तो एथे पाटकाल जी अपने कवी अखर-वर्त दे हनकब केंदे एक कवी जन तेरा दास कल वखान यह तेरा दास जेड़ा है पाटकाल जी केंदेने मैं तेरिक घुणादा वख्यान कर रहा हां सु दर्षन पर सिया गुरू कह सच जनम परवाण धर्षन पर सिया गुरू कह इंदे गुरू तेरे दर्षन कितेया तेरे कोल बैठेया तेरे दर्षन दिदार दे नाल क्यों है साच जनम परवान केंदे इस साच देनाल जुड़े हाँ ए जेड़ा जनम मिलेया है यह परवान हो गया पाव अप्रूव हो गया है और अप्रूव कदों दा है पई परापत मानक दहुरिया गोबिंद मिलन किये तेरी परवा प्यारा मिल जावे फिर कुछ बाकी नहीं रह जान्दा बाकी जो मर्जी मिल जावे जे प्यारा नहीं मिलेया फिर असी रह गए असी दर्शन सोच दे हैं बेसिकली फिसिकली कई वरी गुर्द्वारा साहब दे विच्वी लोग की रूमा अला साहब उपर चाके ते गुरुगरान साहब जुनु वेख देने ते कैंदे ने दर्शन होगे जी लेट्स राइट वंडर्शन वाट इस दे कंसेप्ट अब दर्शन सुब करें हरे अग पाप सकल मल काम क्रोज अर लोब मो वसकरे सबैबल अमें दरिश्ट सुब करें तेरी अम्रित मैं दरिश्टी ऐसी है कि सारे ही कम शुब कर दी है और दूसरे अर्थिस्ते बन देने तेरी अम्रित दरिश्ट ऐसी है सुब करें कोई अशुब वी आवे कोई माढ़ा वी आवे कोई खोटा वी आवे तो उसनों खरा कर दिनना है तो उसनों शुब कर दिनना है जिमें साखी हर गोबिन से पाश्चा जी दी so that we can have much more clear understanding जिमें एक सेख सी हर गोबिन से पाश्चा दे समें उस दे कुछ बाग सान अच्छा उस दा कमकार सी and one day he decided to make a keer with white honey उस ताइम वी white honey जड़ा सी बहुत रर सी it was quite difficult to find even in today's life as well it's not as easy possible थोड़ा अज भी difficult है तो उस समें एक सिखने खीर बड़ाई white honey जड़ा है और सोचा भई ए सब तो पहला गुरू हर गोबिन साब पाश्चा नों शकानी है तो उस तो बाद किसे हो नों देवाई so the moment he was coming to meet शिरुगुरु हरकोबिन साहिब जी he met one poor person before he could reach to गुरुद्वारा साहिब he requested ओ गरीब मनुख ने उस सिखनू के हाँ मेननू बहुत पुख लगी है एक खीर मेननू दे दे केंदे उस सिखने के ना no I will not give it to you एक खीर ते हरकोबिन साहिब जी देले बनी है ते तेनू नहीं मिले नी केंदे उस फकीर ने हाथ जोड़े he said I am requesting you I am folding my hands in front of you and I am just begging it I am so hungry मैं पुखनल मर रहा हां एक खीर मेननू भी खुवादे सच जान गुरु साहिब गुसा नहीं करणगे मेननू खुवादे मेननू बहुत पुख लगी है केंदे ही रिक्वेस्टेड ये बैग प्ल अफ ताइम्स बट इस सिक्ट दिद नूट गड़ी और ब्रिंग दाट केर तो हर गौबिन साहिब और पुट नेक्स तो हर गौबिन साहिब पर हर गौबिन साहिब जी ने केंदे खाद दीने और बेंती करें भी गुरू साहिब खांदे क्यों नहीं वट वस्ट रिप्लाइ समीजिंग गुरू जी केंदे इस ट्व खांदे केंदे सेख कंब गया गुटंग फांटेट बुट हैपंट इडिनोट थिंक अबाउट इडिस टाइप अंसर में कम फुदेन ये पॉलोजाइस्ट माफी मंगदा है की कितना जावी गुरु सहब तुसी किमें खाओगे गुरु सहीब ने क्या पहला जेड़ी की रहना उस गरीब नुशकादे जो उसने शाकली ते समझो अपाँ शाकले उसनुशकाद उन्हों सेखदा हिर्दावी कियो या पवित्तर होया कैने फिर उसने सेवा शुरू कि गरीबानु शकानास मदद करनी तरह मंदर पैदा हो गया सो अमें द्रिष्ट सुब करा है ओ अम्रित मही द्रिष्टी ऐसी हुंदी है जदो ओधे कॉन्टेक्ट चासी आंदे हाना फिर असी वी चंगे कम करन लग पहेंदे कंपनी डिसाइड सब्सक्राइड में अग अपराथ पाप सेंच हरे चुरी करना हरे दाई करता है चूरी करना खतम करना विनाश करना मार देना पजा देना तो की उन्दाई करने खतम हो जान देने पजी जान देने ए अग ए पाप ए गलत सोच ए गलत कम सारे पजी जान देने सकल सारे सकल तो पाव सारे मल तो पाव मैल गंदगी गलत विचार तो पाप दे अपराद दे सारी मैल जड़ी है वो गुरू दी द्रिश्टी दे नाल पाव गुरू दे बोला दे नाल सारी चली जन्दी है क्यों फिर अंद्रों मनुख शुब हो जन्दा है या कहलो जो दो शुब होंदा है फिर आपी चले जन्द एक कोई शॉब है या थे शांती रहेंगी वि गान्न सेस्ट्व परशन इस विय्क वरी काम आप शान्द पासिव जैन्द लागरे के शांत लंगरे and we cannot say he's shouting so politely otherwise he's so polite or maybe shouting so just one thing कुड़ बीदेर आइम जस्ट मीन टुसे तो जदू शुब बांदा हैं पाप सारी खतम हो जांदेने सारे और किदना दे पाप केड़े काम क्रोद अर लोब मो वस करें सब आब बल केंदे काम क्रोद लोब मो सारे गुरु साइब ने जड़े ने ना वास्ची किते हो इने बल केंदेने बलवान बल केंदेने पावरफुल तो केंदे जड़े पावरफुल ने विकार ने ना काम क्रोद सम्टाइमस भी से कि मैं गुस्टा करना नहीं सी आ गया I could not able to control it आ गया बिकास क्रोद ज़्यादा पावरफुल से मैं उस्ता बुरा करना नहीं सी हो किया खुड़ा सकता है लिए अपने बॉला दे रहे प्रसी मन नी रह अलग गला एप्रैक्टिकल इस इंपार्टेंट सदा सुख मनवस है दुकसंसार है खोवे गुर नवनिद दरीयाओ जनम हम कालखतोवrica सदा सुख मनवस है दुकसंसार है खोवे घुटयने टेन best पूरे परयों इस विल्ड देनिया अनंद देना माज देना ते हुंदा किया है वो एन्नेक सुखी ने एन्नेक अनंदित ने दुख संसा रहे खोवे जदों को दुखी मनुख भी गुरू को चांदा है ते गुरू दुखी नहीं होंदा गुरू सगो उसनों सुखी कर देन्दा है What happens in our life if someone comes to us and he is so sad he is depressed and if he will start sharing his sad stories after a few minutes we will also become so sad get influenced वो दे दुख दियां गल्ला सुन के असीवी दुखी हो जानने हां पर गुरू ऐसा है साड़े दुख वाली यां गल्ला सुन दा है कि साड़ा दुख खतम कर देनता है सदा सुख मन वस है क्यों गुरू साहब हमेशा ही खोशन है आवर लाइफ यार हैपी सम्टाइम यार सैड तू आप आलवेज बीर हैपी यार नोट स्माइलिंग अवरी टाइम वो तिंग्स कम इन आवर साइब और वी में से लाइक डबल एज़ स्वाट सम्टाइमस हैपी सम्टाइमस नौटइप सेम्स मेक्स एपी और सम्टाइमस यार नौट है इनॉफ सुपर गुरू कैसा है गुरू अंगा साहब जोदे बारे लिखे थे हन पाटकाल जी सदा सुख मन वसा है इस आलवेज है ती गुरू नव निद दरियाओ कैसा है नवनिद दरियाओ नो निदियां को झाणने खञान ननिद नो खञान। जनम हम कालक तो तो कैन्द एजडा जनम है साथा हम उस गुरू दे नाल जुडिये जो हजानेया दे नाल पर्या है जिससे कोल ब्यंत खजानने ने गुरुनावनीद दरियाओं तो केंदे गुरु साहभ भी एक खजानना हन जी असी उन्ना कोल जाए ये कम्प्लीट पूरन पुर्ख हन जनम हम कालक तो वैसाधे जनमा दे साधे इसे जनम दे या जनमा दे जेड़ी मैल है जेड़ी कालक है जे दे नाल जोड़के गुरु शबद दे नाल जोड़के एवरीटिंग इस पासिबल पट जरूरी है उस ते लही की करना सोख होटल गुरु से भी ए एहनस सहज सुबाई दर्सन पर से गुरु के चनम मरन दुख जाए ओल्मस शाइदे सानु सार्यानु कंठगी होएगा जद असे कई वे रिस्ता उचारन गलत वी याद किता होया है सो बट इस एग्जेक्ट वी टू स्पीक सो कहो टल गुर से भी है एहनस सहज सुबाई दर्सन पर से गुरु के जनम मरन दुख जाए कैंदे फिर उदे बारे में दसां सो कहो सो मैं कह रहे हां एटल पटकल जी गुर सेवी है केंदे उस गुरु दी सेवा करो कदों एहनस निस केंदे ने रात्री नीशा आम इन नाम भी रख देने कई लोग नीशा रात्री एहनस दिन ते रात केंदे गुरु दी दिन रात तु सेवा कर सहज सुबादे नाल कर और मैं भी केंदा करना चानना उस गुरु दी डिन रात सुब़ाई तो पावैठ्थे प्यार पाई प्यार फैर सुबबर कर नल पिजिए कि तो सेवा थे कर प्यार देना घंडर से पर सिय गुरु के जन्नम मरन दुख जाए गुरु सुगुरु देना जे तू दरशन कर सके जनम दा ये मरन दा दुख सारा खत्म हो जानदा है केंदे जनम ही सब तो वड़ा दुख है क्योंकि जिस दा जनम नहीं हो आया तो उसनों कोई दोखी ने सकदे हां ऐस तरीक्ते देनाल गुरु दशन करके तो गुरु दे दर्शन को जिए अंगला नो सुनके जीवन चाणके घीवन चृटॡ주 आखे cucumber we all are looking for happiness that doesn't change into sadness we all want to be happy always but there is only one way to attain that happiness as we discussed in our previous lecture as well in happiness happiness अगर कोई पेड़ है तो पेड़ दी छाया वी है पेड़ दे फल वी में तो पेड़ दी छाया दे नाल साड़ी गर्मी साड़ी तपश साड़ा पसीना सुख सकदा है पर पेड़ दी छाया दे नाल पूख नहीं मिट दी तो सिर्फ पदार था दे नाल बहरी शरीर साड़े दा पसीना सुक सकदा है च्छा मिल सकदी है ठंडग मिल सकदी है पर जेड़ी अंदर पूख जागी है जिसनों सी शांत करना चांदे हाँ उन नाम दे फालतों बिना नहीं मिट सकदी ते ताही मनुक हमेशा लई सुखी हो सकदा है तो गुरु साब किरपा करन असी सारे जे सवस्था दी गाल पाटिकालजी कर देने गुरु अंगा साब जे सवस्था दे पहुंचियो है हम असी उना दे बूलानू गुरुवां दे भाणे इनू जीवन दे विच प्रैक्टिकल करिये तो आपना इन पर्सन लेक्चर है अथे ही जड़े जुलाई दे विच हरे शनीवार एवरी सैटर्डे मार्निंग 11 एम गुल जेड़ा है लेवल फोर दे उपर क्लास्रूम दे विच अपा इन पर्सन सारंग की बार दे लेक्चर्स कर दे हैं तो जेड़े भी लोकल हां सो रिक्वेस्ट यू यू मस्ट चॉइन जरूर आओ ते अपना जेड़े है उत्थे विचारां भी कर दे हां और जेड़ा है टूवे इंट्रेक्शन भी उंदा है कोई अगर कोश्चन्स ने वह अपने कीमती समय जो एक कंटा एवरी सैटर्डे जरूर कर दो रोस्तो इलावा इस्वार इस संटेनु स्पेशल प्रोग्राम भी है we have a topic come to learn and go to serve we'll talk about it in English as well and we'll use Punjabi as well so could be the mixed kind of lecture but request to all whoever is in Singapore must join us इत्यवे अप्पा विचार करांगे की सिखना है की सर्व करना है कितना सिखना है ते कितना सर्व करना है in the light of गुर्पान so now I turn over the floor to you entire Sangat किसे नो गुरु साभ ने कोई ख्याल दिता है किसे दे मान दे जो विचारा है हम गुरु ने बक्षे हन अपने तक ना रखना सारी संक्ता देना संजे करना कि जेडे विचार ने वो गुरु दिन्दा है किसे दे विजरिये कुई भी अगर नॉलेज गुरु सा बंड रहेने so don't keep it with yourself so now I'm giving you the option you can unmute yourself one by one and you can share your experiences वाहिगुर जी का खाल्सा वाहिगुर जी की पतेच हांजी हांजी राजवीर जी you are unmuted would you like to share something okay okay हांजी any other संगत मेंबर who wants to share something good to see you again after long time अजी थोड़ी प्रावलों जी होगी सिगी वासिक थाइगान जी मेरे सब्पायर होगे लास्ट मांत है थोड़ीया मांजिया और होगया सिगार इस कारके न और फिर बानी नू फिर पड़ेया सुच्छिया ना कंदे चिंता ताकी की जो अन्होनी होई ए ए मार्ग संसार को नानक क्खर नई को ए तु यह भाहिगरु तो बिनाता हुर कंदे वी जोड रोना आया त्पर जानाता है ना तो फिर अपना अजिस्च तीरद सच भी तो फिरत हुघि अपने अन्दर कि आप गूने यह कंद सी होओं। ढ़कि ए खक्रीज बना के ओखने थे आप अपने अन्दर के नोगिए। तर ले धित ओग्रह घ्टांगे विजी तो इमतिहान लै रह सी भी देखावी के मैं ब्योग घ्याव bringt vedere वो तो बिचारा मंगदासी लोड सीगी, वो ने उनु दित्तानी खर एसे तरह अपा कई वारी गुद्धवारा साव जानने या अपा केने भी मैं जी गुद्धवारा साइव आजे डोनेट करया माँ जा मैं अपर डोनेट करना ले ता कोई कौन हम था हम ने या भी देनवाल काम करोद लो भों हनकारदे विची फसी हाया ति किन्या सोन समझा हो गया गुरुजी आवजी आवदी बायने देविच्च अपर लोगो भुम बसकरे सब बल तो तो सदा सुख मनभसे दुख संसारे कोई जदो की जड़काने दुखी हो गया गुरुपल आजे तर गुरु रुक्स वाया जाग पोट्वे चड़कर थे के देखिया कर तरह करे ही उकन दे आप जो करा दिखना यह कर देखिता यह थो लिए कर देए कम तेर भुड़ा करे टिर अपटर आप है गन्टीच्ट हैं टेर फे ते वे वही गुरु तेरा बहुत बहुत शुकर किना दिता सानु आज इस वर देन मिल गया झान तरहा है तेरा है तेरा जन आखिगरदें वेचेन तो को दाल गुर सेविय ए आहिन सेह स्वाई पेरो गुरुदी सेवा कंदे करो मननों करिये ते पैयर नालग पेजिके करिये फेर ही सानु गुरू मिलना, पिर जनम उक्रन आपना फेर सारे साथ गटस्ती जानदीया, पिर सानु आप दोख गूँची नहीं लगादा, अधो आप दुखने लगदा, जो जो हमेशा शोते लगदा, जो जो आसी अुरु गुरुते हुख्म देविचे चलना शुरू कार सब्सक्राइब कर सकते हैं तो वसी करिए गुरु सब्सक्राइब करने सनु सार्यानु जड़ायो के अंदेने भी ऐसे ताकत बक्षन ऐसा बाल बक्षन भी ऐसे जड़े गुरु दी मर्जीनु सबकर कर सकी हुछू कम नुद मन सकी है So thank you very much for your contribution Pradipkaoji Haanji, any other Sankat member who wants to add something or contribute? Haanji anyone can unmute themselves no worries beautiful set of uh for you by Patkal basically he compares the qualities of god through what he sees in Guru Angad right and he says Guru Angad appreciated a genuine desire for union with god and through uh the through following the teachings of Bani keeping good Sangat right he obtained god's darshan basically right that's a message of how we can do it as well at the same time right and uh he therefore obtained a guru's darshan and uh he was therefore blessed by god with the self-discipline uh other qualities and abilities to be able to discard that bad voices we have the five voices and passions which uh lead us astray right and so uh therefore what my takeaway is that from Carl's appreciation of Guru Angad it says the lesson for the lesson for us is that uh we should serve and appreciate when we when we think of Guru Angad we should appreciate god day and night with love action and be blessed by god and in this way we will find peace salvation in our life okay so that's not my understanding of this whole uh uh exposition by Patkal on Guru Angad so thank you very much for your contribution so thank you very much so yeah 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 अगे अजय हर्दीब जी वोड याइक टो शेयर सम्झेंग वाहिगूजी का खासा वाहिगूजी की फट्टे वाहिगूजी की फट्टे वह संगत मेंबर ने बहुत सुना आप दे विचार किते ते तुसी भी बहुत सुना जसार कुछ समझाया जो मैं लिख दी रहनी है ते जो स्क्रीन ते होंदे तोक मैं फटा-फट लिख दी हुनिया ते जो तुसी पहली तुक गुरु नानग लेवजी दी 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 सी तेर नारायन तेर गुरु तेर सच्छा विचार की तुसी क्यासी तेन इंपोर्टन कलाने हो थे परमात्मा शबत ते विचार साच्चा विचार मतलब सच्चा विचार विचार है उस दा सच्चे दा वह जेड़ा है वो थेर है इस साच्च दी विचार गुरु ते परमात्मा आप इक को ही रूप है तो गुरु अंगड़ देग जी दे इस विच पता लगदा उना दी उना दस बागए हो जासी ते जो तुसी पहला भी क्या सिगा के खुश रहना ते जिमें तुसी क्या कोई दुखी ओवे ता आवे ते असी ता कई वरी सुन्दे भी निए उसे दुख आसी कहने भी कि ये सारे दुख सानु सनाई जंदा परे हो जावे जी इना गुरू विच शांती सी मान जी शांती सैस बाए वाले सानु ते असी भी इस त प्राइब को सदे भानी विच हर मकसन न असी बानी ना जुड़ना संगत विच रहना वाई गुरू नु याद रखना वाई गुरू जातन वाद कना अई मैं सिखे मेली है मैं वाई गुरू जी का कासा वाई खालत वाह गुश था थार नुच था जांती सब्डान वेस्त Okay, so I request you once again के सारे अपने आपनो अन्मूट कार लो जी कवरी अपना गुरू पाश्या भी बख्षी फटे एक वरी संजी रूपते विच भुला ने जी सो देख जेड़ा इथे अपने चर्दी समापती कर देहां इक वर फिर तूँ सारे अन्दा तनवाद तुसे अपना किम्ती समादेता सारे प्यारना लाखना जी वाहे गुरू जी का खासा वाहे गुरू जी की फतेच थेक्ज।